आज हम बनाने वाले हैं गेहूं के आटे से इतना Tasty नाश्ता कि जिसे भी खिलाएंगे वो आपसे ज़रूर पूछेगा कि आपने ये कैसे बनाया। ये देखने में जितना यूनिक है, खाने में उतना ही ज़्यादा Tasty और कुरकुरा बनता है। बहुत ज़्यादा सामान की ज़रूरत नहीं है, घर के चीज़ों से ही इसे आज हम बनाएंगे। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए मैंने ले लिया है दो कप गेहूं का आटा। ये है आधा छोटी चम्मच इतना अजवाइन। अजवाइन को हाथों से मसलते हुए इसमें ऐड कर देंगे। मैं थोड़ा ना इसे ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ, इसीलिए दो कप जितना आटा लिया है। आप अगर कम बना रहे हैं तो कम भी ले सकते हैं। आधा छोटी चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है नमक और ये दो बड़े चम्मच है तेल। कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं, बस सरसों का तेल नहीं लेना है,
क्योंकि सरसों के तेल में ना जो फ्लेवर होता है बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, उसकी वजह से इसका स्वाद पूरा चेंज हो जाएगा, इसलिए सरसों का तेल हम इसमें नहीं डालेंगे। अब आटे को ना तेल से अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथों से रगड़ते हुए इस तरह से। देखिए दो तीन मिनट बाद ये इस तरह से मुट्ठी बंद करने पर बढ़िया सा मुट्ठी का शेप बन गया, मतलब आटा हमारा तैयार है, मतलब इसमें बढ़िया सा मोइन हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे फ्रेश मेथी के पत्ते। अगर आपके पास फ्रेश मेथी के पत्ते नहीं हैं तो आप कसूरी मेथी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इस मौसम में फ्रेश मेथी के पत्ते आसानी से मिल जाते हैं। तीन से चार बड़े चम्मच इतना फ्रेश मेथी के पत्ते मैंने बारीक काट के लिया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक सख्त आटा लगाएंगे। आटे को बिल्कुल भी नरम नहीं करना है। अगर आप इसे नरम कर देंगे तो फिर जो खास्तापन आता है, मतलब कुरकुरापन आता है ना, वो नहीं आएगा। नाश्ते को एकदम कुरकुरा बनाने के लिए इसका आटे को एकदम सख्त रखना है। थोड़ा सा सख्त आटा रहे तब ये बढ़िया सा कुरकुरा बनेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा सख्त भी ना रखे जैसे वो फटने लगे चारों तरफ से। देखिए आटा हमारा लग चुका है। इसे थोड़ा सा ग्रीस कर लेते हैं तेल से। एक से दो छोटी चम्मच तेल डाल के इसके ऊपर से फैला देंगे और इसे ग्रीस कर लेंगे बढ़िया तरीके से। इसे पाँच मिनट के लिए हम साइड में रख देते हैं, तब तक ये सेट हो जाएगा। तब तक हम तैयार कर लेंगे इसका फिलिंग। इसके फिलिंग के लिए मैं ले रही हूँ तीन उबले हुए आलू। इसमें डाल देंगे दो कटे हुए प्याज। अगर आप आलू नहीं लेना चाहते, इसे अगर थोड़ा और Healthy बनाना चाहते हैं तो आप आलू के बदले पनीर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा कप जितना ग्रेटेड कैरेट ले लेंगे, मतलब गाजर। दो बड़े चम्मच ये है धनिया का पत्ता, बारीक काट के ही ले सारे चीज़ों को। ये तीन हरी मिर्ची हैं। अगर आप तीखा कम खाते हैं तो मिर्च कम कर दीजिएगा। एक छोटी चम्मच इतना जीरा पाउडर है और एक छोटी चम्मच है धनिया पाउडर ये। अब मैं इसमें तीखा लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, ये भी तीखा है इसीलिए कम क्वांटिटी में डालें। आमचूर पाउडर डालेंगे आधा छोटी चम्मच, आधा छोटी चम्मच है गरम मसाला, और ये है चाट मसाला आधा छोटी चम्मच। स्वाद के हिसाब से नमक ऐड करेंगे। मैं इधर एक छोटी चम्मच जितना नमक डाल रही हूँ और एक छोटी चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा ये होगा क्योंकि चम्मच पूरा फुल था। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मतलब बढ़िया सा मिक्स कर लेना है क्योंकि आलू थोड़े बड़े टुकड़े में भी थे, उन सबको मिक्स करके एकदम बढ़िया सा चटनी जैसे बनाते हैं ना उस तरह सा बना लेना है। मतलब बड़े टुकड़े इसमें बिल्कुल नहीं होना चाहिए इस तरह से। इसे अभी अलग रख लेते हैं। अब चलिए आगे की तैयारी कर लेंगे। आटा हमारा बढ़िया से सेट हो गया है। इसे और एक से दो बार हम मसल लेंगे और इस तरह का रोल तैयार करेंगे। इस तरह का रोल तैयार करने पर ना ये बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है, मतलब सब बराबर शेप से बनेगा, कोई बड़ा या छोटा नहीं बनेगा। देखिए इस तरह से हाफ इंच जितना डिस्टेंस में इसको मैंने काट लिया है। इसे पीछे की तरफ इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और अब इसमें थोड़ा सा सूखा आटा डालते हुए इसे बेल के तैयार कर लेंगे। और ध्यान रखना है इसे थोड़ा पतला ही बेलना है, मतलब ये मोटा नहीं होना चाहिए। आमतौर पे जैसे बनाते हैं तो थोड़ा मोटा रखते हैं, लेकिन मैं इसे बहुत पतला बना रही हूँ। अगर ये पतला रहेगा तो ये बढ़िया सा कुरकुरा बनेगा। देखिए पहले अच्छे से कट लगा के इसे अलग करना है, फिर जो बाकी ये सारे कट हैं वो बीच में लगाने हैं, मतलब उसका साइड वाला हिस्सा है ना वो जॉइंट रहेगा, उधर नहीं जाएगा। अब दूसरे साइड से इसे तिरछा कट लगाना है, देखिए इस तरह से। आप देख सकते हैं मैंने जो इसका एंडिंग पॉइंट है उसको अलग नहीं किया है। अब थोड़ा सा मसाला लेंगे, जो आलू मसाला हमने तैयार किया था, जहाँ पर कट नहीं लगाए हैं वहाँ पर मसाले को रखना है। और ध्यान रखना है बहुत ज़्यादा मसाला नहीं लेना है, नहीं तो ये बाहर निकलने लगेगा। इसमें मसाले की कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, बस ये टेस्ट के लिए है। इसमें जो मेन काम है इसका, ये बाहर का आउटर है। देखिए मैंने थोड़ा सा पानी लगा दिया था और इसे इस तरह से हम फोल्ड कर देंगे तो इसके ऊपर से बढ़िया सी परत वाली ऐसे स्ट्रिप बन जाएगी। अब हम इसे गरम तेल में फ्राई करेंगे। तेल को पहले मीडियम गरम कर लीजिए, फिर फ्लेम को कम करके इसे धीमी आंच पर पकाएं। बहुत ज़्यादा धीमी आंच नहीं होना चाहिए और फ्लेम को ज़्यादा मीडियम में भी नहीं रखना है, नहीं तो फिर वो बाहर से तो पक जाएगा लेकिन अंदर का हिस्सा पकेगा नहीं। इसीलिए इसे स्लो फ्लेम पर इस तरह से पलटते हुए पका लेंगे।
ये जैसे जैसे पक के सुनहरा होने लगेगा ना, इसका जो बाहर का स्ट्रिप है वो उभर के और सुंदर दिखने लगेगा। और ये खाने में बहुत ज़्यादा Tasty है क्योंकि इसका जो फीलिंग है ना वो बहुत ही चटपटा है। देखिए ये कितना सुंदर लग रहा है, देखने में है ना यूनिक और खाने में भी बहुत Tasty है। तो ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब।